मैं अभी हम सबके माध्यम से और पूरे सिरसा जिला की तरफ से माननीय हमारे यशस्वी, ओजस्वी और विकास पुरुष मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल जी को तहे दिल से धन्यवाद करना चाहेंगे, क्योंकि आज जो सिरसा को उन्होंने बड़ी सौगात दी है, जिसमें अठावन लाख के लगभग आज बड़ी परियोजनाओं का शिलान्यास हुआ है, जिसमें बड़े बारह प्रोजेक्ट हैं, जिसमें से चार का आज इनोग्रेशन हुआ है और आठ का वो इनोग्रेशन आगे करने जा रहे हैं। तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी एक सौगात है सिरसा जिला के लिए, क्योंकि आज से पहले जब भी कोई मुख्यमंत्री बने तो या तो क्षेत्रवाद के बने या खुद के परिवारों के विकास में लगे रहे। लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी ने 2014 में जब पहली बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई थी, तब एक नारा दिया था, सबका साथ सबका विकास, और वो निरंतरता से उस नारे को चरितार्थ करते हैं। और इसी प्रारूप में जबकि हमारे पास पांचों विधानसभा में कोई विधायक नहीं है, फिर भी इतनी बड़ी सौगात आज सिरसा जिला को उन्होंने दी है, जिसके लिए हम उनका तहे दिल से धन्यवाद करना चाहेंगे। और सेकेंडरी में आप सबके माध्यम से ही एक बात रखना चाहूँगी कि पर्टिकुलर अगर बात करूं मैं मेरे ऐलनाबाद क्षेत्र की, तो सिरसा जिला से ही मुख्यमंत्री रहे और मैंने हमारे बुजुर्गों से एक बात सुनी जिसको लगातार सुनती भी आई कि जब बात आती थी हमारा जो इलाका है वो हम टेल का इलाका है ऐलनाबाद का, पर्टिकुलर अगर क्षेत्र की बात करें तो ऐलनाबाद में हमेशा एक बात रहती थी कि निरंतर धरने प्रदर्शन होते थे पानी के लिए, लेकिन कभी भी कोई सुनवाई हमारी नहीं हुई, चाहे वो कांग्रेस की सरकार रही, चाहे यहाँ से लोकल आईएनएलडी की सरकार के अंदर मुख्यमंत्री रहे, लेकिन जब उनसे पानी की मांग की गई तो उनका ये कहना था कि पानी को छोड़ के आप जो मर्जी मांग लो, जबकि किसान की मूलभूत जो चीज़ है वो पानी के अलावा कुछ नहीं है। तो उनको जब कहा जाता था तो उनका एक वो बागड़ी में कहता कि थारो भांडो ही खराब है। लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ इस बात को लेकर जब चर्चा हुई तो उन्होंने विशेष रूप से इसकी तरफ ध्यान दिया और इस पूरे बागड़ी में का तो भांडे नहीं सही तरीकों बनाने खातर 1500 लाख रुपए की बड़ी सौगात ऐलनाबाद क्षेत्र के अंदर दी है। तो बी खातर भी एक किसान की बेटी होने के नाते मैं माननीय मुख्यमंत्री जी को तहे दिलों धन्यवाद करूं कि वहाँ एक किसान की मूलभूत ज़रूरत ने पूरो करे है। और आज जो चार बड़ी सौगातें जिनका इनोग्रेशन आज माननीय मुख्यमंत्री जी वीसी के माध्यम से कर रहे हैं, मैं आपके माध्यम से उसमें थोड़ा सा बताना चाहूँगी। इसमें डबवाली के अंदर गोली गोरीवाला जो हमारा गांव है उसके अंदर 33 केवी स्टेशन के लिए 640 लाख की बड़ी सौगात माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा दी जा रही है। और सिरसा के अंदर हमारे हुड्डा के अंदर ही 33 केवी का सब स्टेशन जिसकी टोटल अमाउंट चार सौ छियासठ लाख के करीब है। और रानिया के अंदर भी 33 केवी स्टेशन जो कि फतेहपुरिया नियामत खां में बनने जा रहा है उसकी नौ सौ तेईस लाख रुपए जो माननीय मुख्यमंत्री जी ने आज इनोग्रेशन के रूप में हमें दिए हैं। और ऐलनाबाद के अंदर हमारा एक बड़ा गांव पड़ता है जमाल, जिसकी बहुत लंबे समय से मांग थी कि उसका 133 केवी का जो स्टेशन है उसके पावर ट्रांसफार्मिंग की एक बड़ी समस्या हमारे रहती थी। उसको उन्होंने मतलब कि एक पर्सनली चीज़ों को लेकर माननीय मुख्यमंत्री जो जो करते हैं और जो सौगातें देते हैं, इसके लिए तेरह लाख रुपए हमें एक बहुत बड़ी अमाउंट उन्होंने दी है। इसके लिए माननीय मुख्यमंत्री जी का हम बहुत तहे दिल से धन्यवाद करते हैं। जो आज इनोग्रेशन हो रहा है इसका तैतीस तैतीस सौ सैंतीस लाख रुपए टोटल इनोग्रेशन का आज हमारा माननीय मुख्यमंत्री जी ने हमें बड़ी सौगात दी है। और इसी तरह से जो फाउंडेशन स्टोन आज लगे हैं वो आठ बड़े प्रोजेक्टों के लगे हैं, जिसमें रानिया का, डबवाली का, ऐलनाबाद के बड़े बड़े प्रोजेक्ट हैं। इसमें विशेषता जो हमारा हमेशा से एक रहता था कि जो हमारे घग्गर ड्रेन है, घग्गर ड्रेन का बहुत बड़ा एक सीरियस विषय रहता था कि जब भी फ्लड का समस्या आती थी तो हमारा जो ड्रेन है वो बंद करना पड़ता था और आगे हमें पानी की समस्या रहती थी क्योंकि ओवरफ्लो होने की वजह से इसको बंद कर दिया जाता था, तो आगे जो हमारे ऐलनाबाद के एरिया के क्षेत्र हैं इसकी नहरों को भी बंद करना पड़ता था। लेकिन अब इसके लिए 450 लाख रुपए की जो अमाउंट है वो माननीय मुख्यमंत्री जी ने मंजूर की है। और अब हमारी जो ये पानी की समस्या है कि अगर इधर से फ्लड को रोकना है तो हमारे इधर के पानी को बंद नहीं किया जाएगा, जो कि किसानों की एक बहुत बड़ी डिमांड थी जिसको माननीय मुख्यमंत्री जी ने आज पूरा किया है। इसी तरह से ऐलनाबाद के अंदर जो बाउंड्री वॉल है हमारे अनाज मंडी की, सब्जी मंडी की और लक्कड़ मंडी की, जिसके लिए एक सौ उनचालीस पॉइंट एटी फाइव लाख रुपए माननीय मुख्यमंत्री जी ने हमें मंजूर करके दिए हैं। इसके लिए हम माननीय मुख्यमंत्री जी का विशेष रूप से धन्यवाद करते हैं। और इसी तरह से डबवाली की जो जंड वाला डिस्ट्रीब्यूटरी की रिमॉडलिंग है उसके लिए चार सौ सत्तानवे लाख रुपए माननीय मुख्यमंत्री जी ने हमें दिए हैं। उसके लिए भी हम माननीय मुख्यमंत्री जी का तहे दिल से आभार व्यक्त करते हैं। और इसी तरह से ये जो आठ प्रोजेक्ट हैं हमारे बड़े प्रोजेक्ट, टोटल बारह प्रोजेक्ट, जिनके लिए माननीय मुख्यमंत्री जी ने आज फाउंडेशन स्टोन के रूप में हमें चौबीस सौ उन्यासी लाख रुपए आज हमें दिए हैं। और टोटल हमारी जो अट्ठावन सौ छप्पन लाख रुपए की बड़ी एक अमाउंट है वो माननीय मुख्यमंत्री जी ने हमें सौगात के रूप में दी है। उसके लिए हम माननीय मुख्यमंत्री जी का पूरे सिरसा जिला की तरफ से जो उन्होंने इतनी बड़ी सौगात दी है हम तहे दिल से धन्यवाद करते हैं, आभार व्यक्त करते हैं। और विशेष रूप से क्योंकि हमारे सिरसा जिला में बड़ी बड़ी सरकारें रही, लेकिन एक मैं आपके माध्यम से उपचुनाव जब कांग्रेस की सरकार थी तब हमारे ऐलनाबाद में उपचुनाव था, तब हमारे ऐलनाबाद की एक बड़ी डिमांड थी कि हमें यहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेज दिया जाए। लेकिन उस टाइम के मुख्यमंत्री ने स्पष्ट रूप से और ओपनली ये बात कही थी कि अगर थे अठू मने जिता दोगा तो थाने कॉलेज मिलेगो।
तो ये डिमांड के रूप में उन्होंने हमें आ, आ, कहा था कि अगर आप अपना विधायक हमारा बना देते हो तो आपको इतनी सौगात मिलेगी। लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी ने जिस दिन पहले दिन ये कहा था कि हरियाणा एक हरियाणवी एक, सबका साथ सबका विकास, हमारे जहां विधायक नहीं भी हैं उस वहां भी, और निरंतरता से लगातार सीक्वेंस वाइज इतनी इतनी भारी आज अमाउंट के रूप में, विकास के रूप में, जो विकास की एक गंगा माननीय मुख्यमंत्री जी ने पूरे हरियाणा में बहाई है, उसका एक मॉडल सेट कर दिया गया है पूरे हरियाणा का। आज हमारे नियर बाय पंजाब और राजस्थान दो बड़े स्टेट हैं, वहां से लोग स्पेशली ये देखने के लिए आ रहे हैं कि हरियाणा ऐसा विशेष क्या कर रहा है, हरियाणा पैसा कहाँ से लेके आ रहा है। लेकिन ये उनको भी पता है कि जिस तरह से माननीय मुख्यमंत्री जी ईमानदारी से धरातल पर काम कर रहे हैं और उनका जो मकसद है कि आम हर एक व्यक्ति तक लाभ पहुंचना चाहिए, किसानों को उनका पानी मिलना चाहिए, उसके लिए जो वो निरंतरता से कार्य कर रहे हैं, मुझे लगता है आज तक ना ऐसा काम कभी हुआ है और ना कभी हो सकता है। ये अगर संभव है जो धरातल स्तर पर कार्य है, ये सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी की सरकार के अंदर संभव हो सकता है।